नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णमूर्ति आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अभी भी आपको कुछ कंफ्यूजन हो रहा है, वैसे मैंने इसके रिगार्डिंग वीडियो बना रखा है, मैं आपको बता देता हूं क्या है आपका यूज्ड मार्जिन, क्या है आपका अवेलेबल कैश, क्या है आपका available cash total collateral plus cash जो भी यहाँ पे है आपका, ओपनिंग बैलेंस क्या है, पे इन स्पैन Delivery Margin क्या है। वीडियो देखते रहे, वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। सबसे पहले देख लें जो भी आपका यूज्ड मार्जिन है, ये यूज्ड मार्जिन जो भी अगर माइनस में दिखा है तो आप मान लें कि आपने कुछ सेल किया हुआ है, मतलब मान लें स्टॉक सेल किया हुआ है, ऑप्शन सेल किया हुआ है, फ्यूचर सेल किया हुआ है, कुछ भी सेल किया हुआ है, तो यूज्ड मार्जिन आपको जो है माइनस में दिखेगा, मतलब ये पैसे आपके आने वाले हैं या आ चुके हैं। सिंपल कॉन्सेप्ट समझे, आने वाले हैं या आ चुके हैं। कोई कोई ब्रोकर आपको देता है पैसा सेम डे, कोई कोई ब्रोकर आपको नहीं देगा, घबराना नहीं है। और मान लो कोई ब्रोकर आपको नहीं देता है, वो पैसे आपको नेक्स्ट वर्किंग डे चले आएंगे। खास करके बीटीएसटी में ऐसा होता है, डिलीवरी स्टॉक सेल करोगे सारे ब्रोकर आपको सेम डे 80% पैसे दे देंगे, समझ गए। सेम डे डिलीवरी Stocks में 80% पैसे आपको मिल जाएंगे। तो मान लो मैंने जो स्टॉक सेल किया है यहाँ पे फाइव थाउजेंड रुपीज का, तो यहाँ पे जो 80% अमाउंट है वो मेरा यहाँ पे ऑलरेडी आ चुका है। तो four zero seven eight percent, eighty percent जो हो गया वो माइनस दिख रहा है। माइनस मतलब यूज मार्जिन माइनस है, मतलब मैंने कुछ सेल किया हुआ है उसका पैसा मुझे आ चुका है, तो वो पैसा मुझे यहाँ पे दिख रहा है। सर यहाँ पे ये बताओ, यहाँ पे ये 4078 है, यहाँ पे 4086 है, ऐसा कैसे? यहाँ पे देखो ओपनिंग बैलेंस देख रहे हो, ओपनिंग बैलेंस मतलब होता है जो भी आप ट्रेड करते हो सेम डे, जो भी आपने ट्रेड किया, बाय किया, सेल किया, सब कुछ किया, उसका जो भी टैक्सेस, ब्रोकरेज सब कुछ कट के, लॉसेज, प्रॉफिट जो भी है सब कुछ सेटल्ड होके नेक्स्ट वर्किंग डे जो है आपको जो भी न्यू बैलेंस दिखाएगा वो दिखाएगा आपका ओपनिंग बैलेंस। एग्जाम्पल मान लो आपके पास वन लाख रुपीज है, आपने ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट किया, उसमें से आपने मान लो थाउजेंड रुपीज का ब्रोकरेज जनरेट किया, तो जो भी प्रॉफिट होगा अगर इंटरडे किया तो T plus two working days के बाद आने वाला है। कल सुबह जो भी वन थाउजेंड रुपीज का चार्ज है आपका वन लाख में से वो डेबिट हो जाएगा, ओपनिंग बैलेंस आपका दिखाएगा कितना, नाइनटी नाइन के। समझ गए? सारे चार्जेस सेटलमेंट होने के बाद जो भी नेक्स्ट वर्किंग डे जो भी आपको फ्रेश बैलेंस दिखाई देगा उसको बोलते हैं ओपनिंग बैलेंस। मान लो वन लाख का Investment है, आपने ट्वेंटी के का लॉस किया और वन के का जो है ब्रोकरेज जनरेट किया, मान लो चार्जेस जनरेट किया, तो कितना हो गया ट्वेंटी वन के। आपको जो है next working day opening balance कितना दिखाई देगा, सेवेंटी नाइन के। तो समझ गए सेवेंटी नाइन के में क्या है आपका ट्वेंटी थाउजेंड का यहाँ पे आपका लॉस सेटलमेंट है और वन थाउजेंड रुपीज का ब्रोकरेज जो सेटलमेंट है। तो ओपनिंग बैलेंस जो भी आपको दिखाई देगा, मतलब मान लो वो आपका फ्रेश बैलेंस है, उसमें कुछ आपका एक्स्ट्रा डिडक्ट नहीं होने वाला, डीपी चार्ज वो बाद में होता है, उसकी आप चिंता छोड़ दें, समझ गए। वो टी प्लस टू डेज में ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो ये ओपनिंग बैलेंस समझ गए। यूज्ड मार्जिन माइनस में है, मतलब मैंने कुछ सेल किया है या प्रॉफिट किया है।
Used margin प्लस में है मतलब मैंने कुछ बाई किया है या लॉस किया है। सिंपल कॉन्सेप्ट है। अवेलेबल कैश भी समझ गए। यहाँ पे जो मेरे पास ट्वेंटी एट्टी परसेंट मार्जिन आया है सेल करने के बाद, उसमें आप ओपनिंग बैलेंस ऐड कर दो, टोटल बैलेंस आपको ये दिखने वाला है। कॉन्सेप्ट क्लियर। जो भी आपका कोलेट्रल प्लस टोटल बैलेंस है, मान लो कोलेट्रल मतलब आपने कुछ प्लेज किया होगा, आ, उसका एक्स्ट्रा पैसा आया होगा आपको, इसमें मैंने कुछ प्लेज नहीं किया, वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो मेरा जो है टोटल जो है अवेलेबल कैश है वो आप, आपको यहाँ पे दिख रहा है। ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब यहाँ पे आ जाओ, ओपनिंग बैलेंस भी मैंने बता दिया है। यहाँ पे आ जाओ, Delivery Margin क्या होता है। Delivery Margin मतलब होता है जो भी मैंने आज सेल किया है उसका अकॉर्डिंग टू सेबी रूल कितना आपको अमाउंट ब्लॉक कर रहा है, वो वो पैसे आपको आज नहीं आने वाले। तो मैं मान लो मान लो मैंने फाइव थाउजेंड रुपीज का स्टॉक सेल किया हुआ है, उसका यहाँ पे Delivery Margin कितना ब्लॉक किया हुआ है, ट्वेंटी परसेंट, मतलब थाउजेंड रुपीज ब्लॉक हो गया, और बाकी पैसे मुझे यूज्ड मार्जिन में दे दिए हैं इसने, माइनस में है। ये पैसे मेरे पास आ चुके हैं, इस पैसे से मैं Trading कर सकता हूँ, Investment कर सकता हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कॉन्सेप्ट क्लियर। ये जो सर जी वन जीरो वन नाइन है, ये मुझे आ जाएगा नेक्स्ट वर्किंग डे में, तो इसको भी मुझे टेंशन नहीं लेना, ये ऑटोमेटिक चला आएगा। जो भी ब्रोकरेज होंगे, जो भी चार्जेस होंगे, वो सब कुछ डिडक्ट हो जाएगा। कल सुबह मुझे न्यू ओपनिंग बैलेंस जो है यहाँ पे दिखने वाला है। जो भी मान लो प्रॉफिट किया होता है इंट्राडे में, उसका पैसा आता है T plus two working days के बाद, एफ एंड ओ का T plus one working days के बाद। यूज मार्जिन माइनस में है, आपने कोई स्टॉक सेल किया है, फ्यूचर एंड ऑप्शन सेल किया है, करेंसी सेल किया है, कमोडिटी सेल किया है, उसका पैसा आपको आने वाला है या आ चुका है, और या आपने प्रॉफिट बुक किया है। अगर आपका यूज्ड मार्जिन प्लस में है तो कुछ आपने स्टॉक बाय किया है, फ्यूचर एंड ऑप्शन बाय किया है, करेंसी बाय किया है, कमोडिटी बाय किया है, या आपने लॉस किया है। Delivery Margin जो भी पैसे ब्लॉक होंगे उस दिन के लिए अकॉर्डिंग टू सेबी रूल, ये पैसे आपको नेक्स्ट वर्किंग डे आने वाले हैं, तो वो आप Delivery Margin समझ लेना। सिंपल कॉन्सेप्ट है, पूरे पैसे ब्लॉक हुए हो तो आपको नेक्स्ट वर्किंग डे पूरे पैसे चले आएंगे। जो भी अमाउंट ब्लॉक हुआ वो मैक्सिमम ट्वेंटी परसेंट होता है। वैसे और ब्लॉक करते हैं ज्यादा तो आप मान के चलना वो पैसे आपको नेक्स्ट वर्किंग डे चले आएंगे, घबराने की बात नहीं है। समझ गए यूज्ड मार्जिन क्या होता है, टोटल कैश क्या होता है, used margin plus opening balance equal to total cash. यहाँ पे कोलेटरल लिया होगा तो दिखेगा, नहीं लिया होगा तो टोटल कैश ही आपका ये दिखने वाला है। कॉन्सेप्ट क्लियर। ऐसे ही आपको जो है देखना है, घबराने की बात नहीं है, बिल्कुल आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर है। दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और Demat अकाउंट लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां पे जाकर ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है, मैं नाइट को एट पी एम लाइव आता हूँ, वहां पे आके पूछ लेना। सारे social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहां भी आपको Learning Mirror दिखे ज्वाइन कर लो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।